नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचेत दोस्त उपस्थित हों आप सभी की सिवा में एक बहुत ही महत्तो पूर्ण जानकारी लेकर के जी हाँ आई आज हम सभी जानते हैं चिया बीज के फायदे और नुकसान के बारे में चिया बीज को बेग्ञानिक रूप से विया हासपानिका के रूप में जाना जाता है चिया बीज को सुपर फूर्ट्स में से एक माना जाता है इसकी खेति सबसे पहले मैक्सिको में की गई थी ये बीज उमेगा 3 फैटी एसीड फाईवर प्रोटीन अंटियोक्षिडेंट औ लेकर उल्जन दिखाई देती है क्योंकि देखने में ये दोनों बीज काफी हद तक समान होते हैं तूलसी के बीज को शर्बत मिल्क शेक इत्यादी में मिला कर खाया जाता है यो दोनों एकदम अलग चीजे हैं इनके गुण भी अलग हैं 100 ग्राम चीजे में लगभग 485 कैलोरी एवं 31 ग्राम वशा इसके साथ 42 ग्राम कार्बोहइटरेट होते हैं बीज में 22 अमीनो एसिड होते हैं और सभी 9 आवशक अमीनो एसिड भी होते हैं चीजे बीजों की एक सर्विंग में 28 ग्राम के बराबर होती है आईए जानते हैं चिया सिड्स के कुछ एक फायदों के बारे में चिया वीज सबसे पहले तो वजन को कम करने में मदद करता है बहुत सारे लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं और अगर आप भी अपना वजन कम करना चाहते हैं तो चिया बीज आपके लिए बहुत ही अच्छे विकल्पों में से एक हो सकते हैं एक ग्लास पानी में दो चम्मच कच्चे या साबूत चिया बीज मिलाएं अब इस मिश्रण को अच्छी तरह से हिलाएं पानी के और शोशन के कारण इन बीजों को फूलने से पहले उन्हें जल्दी ही पिएं चिया बीज में मौजूद फाइबर भी आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगने देता है यह त्रिप्ती को बढ़ावा देता है जिससे धीरे धीरे वजन कम होने लगता है इसके साथ साथ चिया बीज को अगर आप खाते हैं तो यह आपके कबज को भी तोड़ता है चिया बीज फाइबर के साथ परिपून होते हैं विशेश रूप से अगुलन शील फाइबर जब चिया बीज पानी के संपर्क में आते हैं तो चिया बीज एक जैल में बदल जाते हैं यह आपके मल में बल्क जोड़ता है और मलत्याग में सहायता करता है जिससे कबज से रहत मिलती है फाइबर भी पाचन में सुधार के लिए पाया गया है इसके साथ चिया बीज के लाव में से मुखे एक लाव है कि यह आपके मधुमेह यानि की शुगर को नियंत्रित रखता है पाचन को धीमा करने की चिया की शमता मधुमेह की रोक थाम से जुड़ी हो सकती है सैयुक्त राज्य के क्रिश्वी विभाग के अनुसार चिया चिया बीज मधुमेह रोग्यों के लिए अच्छा हो सकता है जो पाचन को धीमा करने की चिया की शमता मधुमेह की रोक थाम से जुड़ी हो सकती है सैयुक्त राज्य के क्रिश्वी विभाग के अनुसार चिया उन्खाद्य पदार्थों में से एक है जिन्हें शुकर यान के लिए अच्छा हो सकता है जो इस रोक के इलाज के लिए पौश्टिक रूप से महत्वपून माना जाता है इसके अलावा कैंसर के उपचार में भी चिया सीड्स लाफकारी है एक मेडिकल सेंटर के प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार चिया बीज अलफा लिनोलिक गुन पाया जाते हैं यह ट्यूमर के विकास को कम करने और कैंसर को शिकाओं की प्रक्रिती को रोकने में मदद करते हैं इसके साथ साथ चिया बीज का उप्योग आपके कोलेस्टरोल को कम करता है इसमें मौजूद ओमेगा-3-3-2-3-2-3-2-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2 चुरेटेड वसा कोलेस्टरोल का अस्तर कम करने में मदद करती है हरिदय के लिए करें आप चिया के बीज का सेवन वेश्ट वारजीन या विश्व विद्याले द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के मुताबिक चिया बीज ओमेगा-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3- के अलावा ये अनियमित धड़कन कमरक्त चाप के जोखिम को कम करते हैं और धमनी पटिका के संचय को धीमा कर देते हैं इसके साथ-साथ चिया बीज आपकी हड्डियों के लिए भी बिहद फायदेमंद माना जाता है एक अध्यान से पता चला है कि चिया बीज में मौझू चिया बीज के सेवन को अपने शरीर में कैल्शियम सुधार करने का एक प्रभावी तरीका माना जाता है कल्शियम के अलावा चिया बीज मैगनीज में भी समरिद हैं जिसमें हड्डियों और दातों को मजबूत बनाये रखने के महतोपूर्ण गुन होते हैं चिया बीज फ सान के नुकसान से आपके दांतों की रख्षा कर सकती है चिया बीज के फायदे हैं त्वचा के लिए बेहधी लाफकारी चिया बीजों में मौझूद ओमेगा थ्री फैटी एसीड ब्लड सर्कूलेशन में ब्रिद्धी और सूखापन और त्वचा की सूजन को कम करने के ल रख्षा में मदद करते हैं चिया बीज में सूजन को कम करने वाले गुं होते हैं जो जुर्यों को रोकने में मदद कर सकते हैं यह बीज भी त्वचा की ठकावट को कम करने में मदद करते हैं इसके साथ साथ यह आपके निंद में भी मदद करता है जहां चिया बीज आपक जो शरीर में एक अमीनो एसिड होता है चिया बिज ट्रेप्टो फैन में उच्छ होने के कारण अच्छी निंद और आराम में सहायता करते हैं एक अमेरिकी अध्यान के मुताबिक ट्रिप्टा फान का उप्योग कई स्लिपिंग डिस ओर्डर्स के इलाज के लिए भी किया जा है पिटस बर्ग अध्यान के अनुसार ओमेगा थ्री फैटी एसिड मूड में सुधार और व्यवहार के साथ चुड़ा हुआ है चिया बीजों का उप्भोग करने से आपको अवसाद का सामना करने में मदद मिल सकती है इसके आलावा चिया बीज के कुछ एक और लावों को हम जानते हैं चिया के बीज बीटामिन जस्ता लोहा और मेगनीश्यम से भरे हुए हैं ये सभी उर्जा को बढ़ावा देने में सहायता करते हैं गहन का सरत से कुछ घंटे पहले चिया बीज का सेवन करना शरीर को इंधन प्रदान कर सकता है जिससे कार्ब को जला दिया जा सकता है चिया बीज जब वर्काउट करने के बाद लिया जाता है तो यह प्रोटीन प्रदान करता है जो उत्तकों की रिपेयर में मदद करता है चिया बीज प्रोटीन का एक बड़ा श्रोथ है चिया के बीज में 19% प्रोटीन होता है और क्लिनिकल पोशन के अमेरिकन जर्न के अनुसार एक उच्छ प्रोटीन आहार भूख को कम कर सकता है और त्रिप्ती को प्रोतसाइद कर सकता है। हम सभी जानते हैं कि एंटी ऑक्षिडेंट कितने महतो पूर्ण होते हैं और चिया बीजों में यह प्रचुर मातरा में पाये जाते हैं एंटियोक्सिडेंट हम सभी जानते हैं कि एंटियोक्सिडेंट कितने महतुपूर होते हैं और चिया बीजों में यह प्रचुर मातरा में पाये जाते हैं इंटियोक्सिडेंट न के वलको शिकाओं के लिए अच्छे होते हैं बलकि त्वचा के लिए भी अच्छे होते हैं क्योंकि ये ब्रिधावस्था के संकेतों को धीमा करते हैं आईए ये तो थे फायदे अभी तक अब हम जानते हैं चिया सीड्स के लॉस के बारे में चिया बीजों का अधिक मातरा में सेवन करने पर एलर्जी हो सकती है इस एलर्जी में शरीर पर निशान, सांस लेने में दिक्कत, खुजली, दस्त, उल्टी, सूजन, इत्यादी समस्य आपको हो सकती है यदि आप प्रोस्टेट कैंसर से पिडित हैं तो चिया सीड्स का सेवन करना बंद कर दें उच्छ फायवर समगरी की वजह से चिया बीजों का सेवन करते वक्त कुछ लोगों को पेट में परिशानी का अनुभव हो सकता है विशेश रूप से बड़ी मात मातरा में किसी भी भोजन के साथ कम मातरा में खाना खाएं और हमेशा बहुत पानी पिएं चिया सीड्स में बहुत अधिक मातरा में फायवर समगरी होती है लेकिन उच्छ फायवर आहार प्रतेख शरीर के प्रकार के लिए काम नहीं करता है एक ही बार में बहुत अधिक फ बहुत अधिक फाइबर के सेवन से कबज और दस्त हो सकते हैं चुकि चिया बीज ओमेगा 3 फैटी एसिड के साथ लोड होते हैं और ये नेचुरल ब्लड थिनर के रूप में कारे कर सकते हैं आपके रक्त को क्लोंटिंग से रोकते हैं यदि आप पहले से ही वाटर फिरिन जै ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए जो की चिया बीज के फायदे और नुकसान से जुड़ी हुई थी अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोफूंच जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों